हेलो एवरीवन, मेरा नाम jagrati awasthi है। मैंने यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन 2020 में ऑल इंडिया रैंक 2 हासिल की है। आज इस सेशन में हम ये जानेंगे कि हम UPSC CSE के syllabus को कैसे पढ़ें और कैसे समझें। तो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने बारे में एक ब्रीफ बैकग्राउंड आपको बता दूं। मैंने बीटेक किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में मैनिट भोपाल से। 2017 में मेरा बीटेक पूरा हुआ। 2017 से 2019 तक मैं बीएचईएल भोपाल में एज एन इंजीनियर जॉब कर रही थी। अ, 2019 में पहला अटेम्प्ट जॉब में रहते हुए दिया, प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं हुआ। अ, तो फिर मैंने जॉब छोड़ी, एक साल तैयारी की और 2020 का अटेम्प्ट लिया। मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी था और मैं भोपाल मध्य प्रदेश की रहने वाली हूँ। जो ये सीरीज़ आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, अ, इसके अलावा मैं फ्री लाइव क्लासेस की सीरीज़ करूँगी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर। आप मेरा कोड जे ए ज़ीरो टू यूज़ कर सकते हैं उस फ्री कंटेंट को अनलॉक करने के लिए। वहाँ पर इन स्ट्रैटेजीज़ को और छोटे पार्ट्स में ब्रेक करके डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। इसके अलावा और भी दूसरे एजुकेटर्स हैं जैसे कि मृणाल सर हैं, प्रतीक नायक सर हैं। आप चाहें तो इनका भी कोर्स है, कुछ फ्री कंटेंट भी है, तो जा करके उसको, अ, एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब शुरू करते हैं। जब भी हम यूपीएससी की तैयारी करते हैं, मैंने जब मैं तैयारी कर रही थी तो मुझे बहुत सारे टॉपर्स ने, अ, जब मैं उनकी सुनती थी स्ट्रैटेजीज, मैं भी ऐसी स्ट्रैटेजी वीडियोस देखती थी, तो सब कहते थे कि syllabus ज़रूर पढ़ो, syllabus पढ़ने से आपको समझ में आएगा कि एग्जाम की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। पहली बार में मुझे ज़्यादा ये बात समझ में नहीं आई और जब फर्स्ट प्रीलिम्स मेरा नहीं निकला, हालाँकि उस समय भी तैयारी मैं उतनी कर नहीं पाई थी, पर जो जैसी तैयारी की थी मुझे पता चला कि उसका कुछ आउटपुट मुझे मिला ही नहीं। तब मैंने ये रियलाइज़ किया कि शायद एग्ज़ाम के रिक्वायरमेंट्स को समझना बहुत ज़रूरी है ताकि आप उसी डायरेक्शन में पढ़ें जिस डायरेक्शन में एग्ज़ाम आपसे एक्सपेक्टेशंस रखता है। सो, ओवरव्यू में आपको बताऊंगी कि आप एक syllabus की कॉपी लीजिए, उसको प्रिंट आउट कैसे कीजिए, फिर उसको कैसे क्वेश्चंस के थ्रू समझेंगे और इसका आउटकम क्या होगा। ये जो पूरा प्रोसेस है, ये इसकी इंस्पिरेशन मुझे मिली थी, अ, श्रेयांश कुमार सर, अ, ने एक वीडियो बनाया था, स्ट्रैटेजी वीडियो, उसमें उन्होंने बात की थी कि कैसे syllabus को समझना है। तो मैं भी आपको अपना जो प्रोसेस है वो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। सबसे पहले इम्पॉर्टेंट होता है, अ, syllabus की कॉपी आपके पास हो, तो syllabus की कॉपी यूपीएससी की वेबसाइट पर दी हुई है, आप जाके उसको एक्सेस करिए। उसमें आप देखेंगे कि ऐसे टॉपिक्स हैं, G S one list of bullets, G S two list of bullets, G S three list of bullets and similarly G S four list of bullets. इस बुलेट पॉइंट वाइज syllabus को मैंने एक एक पेज पे प्रिंट किया। जैसे जी एस वन का कोई टॉपिक है salient features of Indian art forms ऐसा करके, तो एक पूरा ए फोर साइज पेपर पे केवल वो एक बुलेट होगा। अच्छा, मैंने चार फाइल्स बनाई थी जी एस वन टू थ्री फोर करके। तो जो जी एस वन वाली फाइल है उसके अंदर में ये जी एस वन के जितने बुलेट्स हैं फाइल मतलब कोई फोल्डर ले लिया, पेजेस जिसमें लगा दिए थे मैंने, तो उसमें मैंने बुलेट पॉइंट को प्रिंट किया। सिमिलरली मैंने ये सारे टॉपिक्स के लिए किया और ये चारों उसमें किया, तो चार फाइल्स बन गई जिसमें हर पेज पे बुलेट पॉइंट प्रिंटेड है। उसके बाद मैं सिर्फ इसको सिंपली रीड कर रही थी, सिंपल I am reading कि सेलिएंट फीचर्स। अच्छा, सेलिएंट क्या होता है? That is main features of Indian art forms, and India के जो भी आर्ट फॉर्म्स हैं उनके बारे में जानना है, उस, उस तरह की कोई बात आगे चल के होगी। अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो देखिए हिंदी में भी अवेलेबल है, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। मेन चीज़ है कि लैंग्वेज एक मीडियम होता है कम्युनिकेशन का, तो बस जहाँ समझ में आए वहाँ से पढ़ लीजिए। इस तरह से मैंने इसको सिंपली रीड किया कि एग्जैक्टली syllabus में टॉपिक्स हैं क्या, केवल मैं उस टॉपिक्स को समझ रही थी, कुछ आगे पीछे नहीं सोचना है इसमें। उसके बाद जब मैंने इन टॉपिक्स को एक बार पढ़ लिया, फिर हम कैसे समझें कि उन टॉपिक्स में, क्योंकि टॉपिक्स आपको बहुत ही वास्ट लगेंगे, थोड़ा सा आपको लगेगा कि इनका कवरेज बहुत वाइड है कि इंडियन आर्ट फॉर्म्स के सेलिएंट फीचर्स, तो बहुत सारे आर्ट फॉर्म्स हैं इंडिया में, तो हम किसको पढ़ें। उसके लिए आपको क्या करना है, आप क्वेश्चंस लीजिए, topic wise previous year questions आपको लेने हैं, topic wise pre and mains questions previous year के। So these are previous year questions जो सेग्रीगेटेड हैं topic wise and year wise. यानी हिस्ट्री में अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं और दोनों का लेना है, प्री का भी लेना है और मेंस का भी लेना है, तो मैंने प्रीलिम्स, और ये बुकलेट्स मिलती हैं मार्केट में आपको, प्रीलिम्स के लिए तो आपको पब्लिकेशंस ही मिल जाएंगे कि हिस्ट्री के आए हुए question topic wise, year wise segregated. Mains के लिए मृणाल सर की जो वेबसाइट है mrunal डॉट ओ आर जी, उसमें अगर आप गूगल करेंगे कि G S one topic wise mains question Mrunal, तो उसमें एक जो पहली लिंक खुलेगी या दूसरी तीसरी लिंक खुलेगी G S one, G S two, G S three सबके लिए उन्होंने किया है। तो वहाँ पे क्या है कि जैसे ये आपका बुलेट है salient feature of Indian art and architecture, उनकी वेबसाइट पे इसी टॉपिक के नीचे जितने क्वेश्चंस पिछले साल में आए हैं उनकी लिस्ट दी हुई है, और ऐसा उन्होंने हर टॉपिक के लिए किया हुआ है। तो आप भी ये चीज़ जा कर के कर सकते हैं। आप अगर इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि उस टॉपिक में से कैसे क्वेश्चंस पूछे गए। इस तरीके से आपने क्वेश्चंस को प्रिंट, अच्छा ये मैं क्या करती थी कि जैसे मैंने कहा मैंने बुलेट पॉइंट वाइज प्रिंट किए हैं हर टॉपिक को, G S one two three four को, फिर उनको फाइल में लगाया। तो जो क्वेश्चंस थे मैं उनको अटैच करती थी उसी बुलेट के नीचे। अगर पब्लिकेशन है कोई, अगर उसका मुझे सॉफ्ट कॉपी मिल गया, पीडीएफ फॉर्मेट में अगर मुझे बुक मिल गई, तो मैं उसमें से प्रिंट आउट लेके यहीं बुलेट के नीचे लगा दूंगी। सिमिलरली मृणाल सर के उससे जो है टॉपिक वाइज प्रिंट करके उसी बुलेट के पीछे लगा दिया, प्री और मेंस दोनों के। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चन को टॉपिक से रिलेट करना है। जो बुलेट टॉपिक है syllabus का और जो क्वेश्चंस आए हुए हैं बोथ प्री एंड मेंस, सिर्फ क्वेश्चंस को समझिए।
क्वेश्चन के टॉपिक को एक बार बस आइडेंटिफाई करिए और ये देखिए कौन से टॉपिक से जाके ये मैच कर रहा है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जो दो या तीन टॉपिक से मिल करके बनते हैं, तो वहां भी आपको समझ में आएगा कि कौन से टॉपिक्स के बीच में इंटरलिंकेजेस पूछी जा सकती हैं। इस तरीके से आपको रिलेट करना है, मैपिंग करनी है टॉपिक ऑफ syllabus और आए हुए क्वेश्चंस की। एक बार जब आप ये काम कर लेंगे तो आपके पास अब कंप्लीट हो गया है वो material, bullet topic, pre question, mains question for GS 1 2 3 4। Now read and understand the questions. Only read the question and understand कि वो पूछ क्या रहा है, ना उसका आंसर ढूंढना है, ना उसके पीछे कोई रिसर्च करनी है, सिर्फ identify the topics that are being asked. अब जैसे आर्ट एंड आर्किटेक्चर में देखोगे भक्ति मूवमेंट पे क्वेश्चन है, ये गांधारा नागरा स्टाइल इन पे, Gandhara style and Mathura style इन पे क्वेश्चन है, टेम्पल आर्किटेक्चर पे क्वेश्चन है। तो आपको समझ में आएगा कि बुद्धिज्म पे क्वेश्चन है या बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर पे क्वेश्चन है। आप ये समझना शुरू कर देंगे कि आखिर क्वेश्चन किस टॉपिक में से निकल करके आ रहे हैं। जैसे जब आप ये समझेंगे ना क्वेश्चंस को, तो you are reading the question, you are identifying the important topics and you are also understanding the कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन का कंटेंट स्पेसिफिकली है क्या। इस तरीके की जो समझ है ये आपको syllabus की समझ तो देगी ही और साथ में यूपीएससी के रिक्वायरमेंट्स की भी समझ देगी। जब आप ऐसा कर लेंगे तो आप उसके बाद आइडेंटिफाई करिएगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को। I agree questions do not repeat themselves but topics do. मैं एक एग्जांपल दे देती हूँ। जीएस पेपर वन में 2019 और 2020 में बड़ा सिमिलर एक क्वेश्चन था। एक 19 में था कि 1920s में नहीं, गांधीयन फेज में बहुत सारी वॉइसेस ने एनरिच किया नेशनल मूवमेंट को। जीएस 2020 में पेपर वन में क्वेश्चन था कि 1920s का जो फेज था उसमें बहुत सारी फिलोसफिकल आइडियो जो स्ट्रैंड्स हैं वो नेशनल मूवमेंट में आकर के जुड़ गए। Now mind it, Gandhian phase is nothing but 1920s phase itself, वहीं से तो शुरुआत हुई है। तो एक लिंकेज मिलेगा। It is not the same question, answer will also not be the exact replica, but somewhere there are links that you can, मतलब जिनको आप कनेक्ट कर सकते हो। You can always connect these dots and understand what topics are particularly important. इससे क्या होगा, अब ये जो आपने एनालाइज कर लिया टॉपिक वाइज प्री मेंस के क्वेश्चन को एनालाइज कर लिया, अब इससे क्या हो रहा है, जो आउटकम क्या होगा ऐसे एनालिसिस का, एक तो पैटर्न ऑफ क्वेश्चन समझ में आ गया कि what kind of pattern is being asked in the examination, किस तरीके से पढ़ाई की जाए। जैसे मैंने एक चीज नोटिस की कि जो पैटर्न है वो कहीं ना कहीं मेंस में स्पेसिफिकली, प्रीलिम्स में तो समझ में आ जाता है, एमसीक्यूज हैं, लिखने का कोई इशू नहीं है। मेंस में मैंने देखा कि usually questions are more like कि what the topic is, What are the pro cons, वही डिसएडवांटेज एडवांटेज वाला एनालिसिस, पॉजिटिव नेगेटिव एनालिसिस। उसके बाद में जो वो बात करते हैं, they talk about what is being done, what more needs to be done and what is your overall vision. तो ये जो चार पांच पॉइंटर्स हैं कि pro cons, what is being done, what more needs to be done, what is your vision, इस तरीके से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मतलब इन्हीं दो या तीन का कॉम्बिनेशन, तीन या चार का कॉम्बिनेशन पूछ करके पैटर्न बन रहा है। तो मुझे समझ में आ गया कि जब मेंस के लिए पढ़ाई करूंगी तो इस पैटर्न से करूंगी। प्री के लिए कौन सी इन्फॉर्मेशन बार बार रिपीट हो रही है, कौन सी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे आप देखेंगे कि डेट्स का जो फैक्ट है या बहुत ज़्यादा किंग्स के नाम या इस तरह की चीज़ें नहीं पूछ रहे, तो आपको समझ में आएगा कि पैटर्न में जो है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नीडेड है, तो आप उस तरीके से पढ़ाई करेंगे। This will help you streamline your preparation. Believe me, ये पूरा प्रोसेस करने में आपको लगेगा कि यार it must be a thing of four to five days. I took one complete month. July 2019 में मैंने रिजाइन किया था अपने जॉब से और पूरा जुलाई 2019 मैं बस यही एनालिसिस कर रही थी। इसका आउटकम क्या हुआ, मुझे पूरी अंडरस्टैंडिंग थी syllabus की, आए हुए क्वेश्चंस की। तो जब भी मैं पढ़ती थी तो मैं हमेशा उन टॉपिक्स पे एक्स्ट्रा फोकस करती थी जो आए हुए हैं। इसके अलावा ये जो आपने syllabus का ये जो फाइल्स बनाए हैं with topic and with question, it will help you check your preparation. जब आप पढ़ेंगे, कोई टॉपिक आपने उठाया, सपोज आर्ट एंड कल्चर है, आर्ट एंड कल्चर इसलिए याद आता है क्योंकि पहला ही टॉपिक है जी एस वन का, आपने वो पढ़ा, आप जा करके अपनी फाइल उठाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करिए। मैंने वो आंसर राइटिंग में भी डिस्कस किया है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कैसे अप्रोच करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो एक तो प्रिपरेशन चेक भी हो रही है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस तैयार भी हो रहे हैं, डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प मिलेगी। मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में ये चीज़ नहीं की थी, सेकंड अटेम्प्ट में ये अडॉप्ट की और इससे मेरी प्रिपरेशन में मुझे बहुत हेल्प मिली। सो आई होप कि आपको कुछ इनपुट्स इसमें इस सेशन के थ्रू मिले हों कि आपको कैसे syllabus को समझना है, कैसे पढ़ना है। अगर कुछ बात अच्छी लगी हो तो उसको अपनी प्रिपरेशन में आप इंक्लूड कर सकते हैं। कोई डाउट्स हैं, कोई सजेशंस हैं तो फिर आप उसको कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर दीजिए। हम अपनी स्पेशल क्लास में जाके उसको देख लेंगे कि अगर आपके डाउट्स को हम हैंडल कर सकें वहाँ उसके through. So keep studying, all the very best, thank you very much.